Hello beautiful people, welcome to Lucknow Locals. आज हम बात करने वाले हैं मैक्सिमा की ट्राई प्लाई स्टील की Multi kadai के बारे में। ये 2023 का काफ़ी अच्छा लॉन्च है और मैं आपको बता रहा हूँ आगे आने वाले दिनों में ये one of the best seller बनने वाला है ऑल इंडिया, क्योंकि पहली बार हमें देखने को मिलेगी ट्राई प्लाई स्टील में Multi kadai, जिसमें हम बना सकते हैं इडली, Dhokla, momos, फरे और भी बहुत सारी स्टीमिंग रेसिपीज। और उसी के साथ साथ इस कढ़ाई को हम रेगुलर बेसिस पे हर तरीके की कुकिंग में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हमें बहुत सारी इसके अटैचमेंट्स देखने को मिलेंगे और ये Multi kadai बनी हुई है मैक्सिमा की अच्छी भरोसेमंद स्टील से। तो चलिए सबसे पहले आप मैं दिखा देता हूँ ये Multi kadai. पहले इस Multi kadai का छोटा साइज लॉन्च हुआ था जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं आ रहा था, बट अब इसका जो साइज और जो डिज़ाइन इन्होंने दिया है वो काफ़ी आउटस्टैंडिंग है और इसी के अंदर यहाँ पे अटैचमेंट्स भी देखने को मिलेंगे। तो चलिए एक एक करके इसके अटैचमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे ये इडली का अटैचमेंट मिलता है जिसमें इडली का साइज काफ़ी बड़ा दिया हुआ है और यहाँ पे एक बार में हम दो अटैचमेंट लगा सकते हैं। मतलब एक बार में आपको one two three four five six seven, मतलब 14 इडलीज बड़े साइज की एक बार में बनेगी। बट कहानी यहाँ खत्म नहीं होती, क्योंकि यहाँ पे ये जो कढ़ाई की वैल्यूएशन दी हुई है ये कंप्लीट ट्राई प्लाई स्टील में दे दी है, जिसमें खाना भी अगर आप बनाते हैं रेगुलर बेसिस में, सूखी सब्जी बनाते हैं, गीली सब्जी बनाते हैं, किसी भी तरीके की चीज़ें बनाते हैं, वो जलेंगी नहीं, क्योंकि ये दी हुई है कंप्लीट आपको ट्राई प्लाई प्रीमियम स्टील्स में। यहाँ पे मैक्सिमा की मार्किंग मिली हुई है और साथ ही साथ अंदर की तरफ से अब रिवेट्स नहीं दी हुई हैं, जिसकी वजह से इसमें आप आराम से फ्लॉलेस तरीके से स्पैचुला चला सकते हैं, गंदगी भी भरेगी नहीं। ये 28 सेंटीमीटर की कढ़ाई है जो कि साढ़े चार लीटर कैपेसिटी की है। कहने का मतलब है अगर आपके छह लोगों की फैमिली है तो अब आपको कोई दूसरी कढ़ाई लेने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि इन्होंने दे दी है ट्राईप्लाई स्टील की कढ़ाई। और जब भी अगर आपको रेगुलर बेसिस पे लेस ऑयल कुकिंग करनी है, नो ऑयल कुकिंग करनी है, तो आपको मिल जाते हैं इसके साथ ये सारे ढेर सारे अटैचमेंट्स। तो एक एक करके इसके अटैचमेंट्स के बारे में डिस्कस करते हैं। अगर मैं कढ़ाई के बारे में करूं, काफ़ी अच्छे मजबूत हैंडल्स भी दिए हुए हैं और नीचे की तरफ से ये लिखा भी हुआ है कि ये गैस इंडक्शन सब पे चलेगी, साथ ही साथ ट्राई प्लाई स्टील की है। थिकनेस 2.5 mm है जो कि बाकी कंपनियां लिख के नहीं देती हैं। और मैं आपको बाकी कंपनियां क्या बोलूं, ये प्रोडक्ट सिर्फ इसी कंपनी के पास है। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ है, अगर ये आपको पसंद आ रही है तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका मैंने बाय लिंक दे रखा है, जहां से आप इस कढ़ाई को काफ़ी अच्छे डिस्काउंट में खरीद सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं इसके ढक्कन में क्या खासियत है। ढक्कन बाहर से बंद करने वाला है। अगर किसी भी ट्राईप्लाई स्टील की कढ़ाई का अगर आप ढक्कन देखते हैं, बिल्कुल फ्लैट ढक्कन होता है, बट इसका डोम शेप ढक्कन काफी इंटरेस्टिंग है और बहुत ज्यादा ड्यूरेबल होता है। साइड में बिडिंग देखने को मिलेगी, बहुत प्रॉपर फिटिंग देखने को मिलेगी, क्योंकि इसके अंदर हम स्टीमिंग रेसिपीज भी बनाएंगे। इसके अंदर बनाएंगे इडली, फिर उसके बाद Dhokla. तो यहाँ पे ये देखिए ढोकले का अटैचमेंट है, नीचे पानी भर के दो बड़े बड़े ढोकले लगभग 26 सेंटीमीटर 24 सेंटीमीटर के ढोकले हम बना सकते हैं और दो ढोकले के बाद इसमें बैटर रखने के बाद इसको बंद कर देंगे। 10 मिनट के अंदर Dhokla भी प्रिपेयर हो जाएगा। और जब भी आपको Dhokla नहीं बनाना है तो इन अटैचमेंट्स को बिल्कुल अलग रख दीजिए और इसको रेगुलर तीन सौ पैंसठ दिन तीन तीन चार चार बार यूज़ करिए, ये कढ़ाई ख़राब होके ही नहीं देगी। कंपनी इसकी गारंटी पाँच साल देती है और साथ ही साथ इसके साथ आती है ये मल्टीपर्पज़ स्टीमिंग का, जिसमें हम मोमोज फरे भी बना सकते हैं। तो एक ये भी अटैचमेंट इसमें देखने को मिल जाता है। इसके बाद सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ है कि कढ़ाई की कंप्लीट स्पेसिफिकेशंस दिखा देते हैं, क्या फिनिशिंग है, क्या चीज़ें हैं, उसके बाद डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले है कि कढ़ाई ट्राईप्लाई स्टील की बनी हुई है, अंदर की तरफ से 304 ग्रेड का स्टील है जो कि फूड ग्रेड क्वालिटी का होता है और इसमें खाना स्टोर करके भी आप रख सकते हैं। ऊपर की तरफ से मैक्सिमा की मार्किंग मिलती है, 430 ग्रेड की है। अगर इसकी मैं कंप्लीट थिकनेस दिखाऊं तो यहाँ पे आपको देखिए थिकनेस भी देखने को मिल जाएगी। उसी के साथ साथ सिंगल स्क्रू के साथ पूरा इंटैक्ट तरीके से जुड़ा हुआ है, जिसको यहाँ से पूरी तरीके से जोड़ा गया है और अंदर की तरफ से इसका कोई भी निशान देखने को नहीं मिलता है। तो अगर कढ़ाई का एक 360 डिग्री एंगल मैं दिखा दूं तो ये देखिए कितनी लाजवाब फिनिशिंग के साथ आता है, पूरा मिरर फिनिशिंग। नीचे की तरफ से अगर बात करता हूं तो कंपनी ने यहाँ पे लिख के भी दिया है कि ये मैक्सिमा की है, ट्राईप्लाई स्टील है और Multi kadai है, जिसमें इडली, मोमोज वगैरह, Dhokla और हर तरीके की सब्जी हमारा बना सकते हैं। इसमें ज़्यादा फ्लेम भी नहीं लगेगी क्योंकि ये लो फ्लेम पे यूज़ होती है और बहुत जल्दी इसका आपको रिजल्ट भी देखने को मिल जाता है। अगर आप अब्रॉड जा रहे हैं और आपको अलग से कढ़ाई ले रहे हैं, अलग से Multi kadai ले रहे हैं, तो अब वो समय चला गया है। सिर्फ इस वीडियो के नीचे जाइए और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका बाय लिंक से आप इसको आराम से ऑल इंडिया के लिए आप खरीद सकते हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पे एक आपको कगर देखने को मिलेगी। ये कगर इसलिए दी रहती है कि सारे अटैचमेंट इसमें बहुत आसानी से बैठ जाते हैं, बहुत आसानी से, और निकालते टाइम पे भी काफ़ी आसानी से निकल जाते हैं, कहीं भी हिंड्रेंस इसमें यहाँ पे नहीं दी रहती है। अगर अब मैं बात कर लेता हूँ इसके आ, सारे अटैचमेंट्स के बारे में, तो एक एक करके इस Multi kadai को जरा यहाँ से क्लोज कर देते हैं, जिससे आपको भी बिल्कुल आइडिया लगा रहे इसका कैसी है ये। उसके बाद मैं बात करने वाला हूँ इसके बारे में, तो ये सारे अटैचमेंट इसमें मिलते हैं। पहला अटैचमेंट मिलता है जिसमें बहुत सारे होल्स देखने को मिलेंगे। ये मल्टीपर्पज अटैचमेंट होता है, इसमें सब्जी स्टीम करने से लेके चिकन स्टीम भी आप कर सकते हैं। उसके बाद आपको दो अटैचमेंट मिलते हैं जिसमें आप प्रॉपर बड़े साइज के ढोकले बना सकते हैं और यहाँ पे मल्टीपर्पज होल भी दिए हुए हैं जिसमें बहुत अच्छी स्टीमिंग, जल्दी कुकिंग होती है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं दूसरा अटैचमेंट, तो एक बार में दो ढोकले आप आराम से बना सकते हैं और सब में तीन तीन अटैचमेंट्स दिए हैं। कभी-कभी कुछ कंपनियों में क्या आता है, कॉस्ट कटिंग की वजह से ये कम कर देते हैं, बट यहाँ पे अब सबसे बड़ी बात है जो इडली का साइज दिया है वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग और बड़े साइज का दिया है। और जितने भी इस, इन्होंने स्टील यूज़ करी है वो मैक्सिमा की स्टील है, जिसमें मुझे कभी भी कोई डाउट नहीं रहा है।
काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टील ये यूज़ करते हैं। तो ये कढ़ाई जो है मेरे हिसाब से आज की तारीख में हर घर में होनी चाहिए इस टाइप की Multi kadai, जिसमें अगर इडली बनानी है बहुत आसानी से इडली रख लीजिए, जिसमें अगर Dhokla बनाना है बहुत आसानी से Dhokla भी बना लीजिए, और आराम से डेली बेसिस पे इन दोनों को निकाल के आप आराम से किसी भी तरीके की सब्जी भी बना सकते हैं। अब कुछ चीज़ें जो बॉक्स पैकेजिंग में दी रहती हैं, चलिए उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं बॉक्स पैकेजिंग की, तो यहाँ पे ये देखिएगा, यहाँ पे मेड इन इंडिया है, हंड्रेड परसेंट तीन सौ चार ग्रेड की स्टील दी हुई है, और साथ ही साथ यहाँ पे आपको ये एमआरपी है, फोर ट्रिपल नाइन की एमआरपी है, बट घबराने की ज़रूरत नहीं है। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ मुझे जो मज़ा आई थी इसमें, यहाँ पे आपको कैपेसिटी भी दी हुई है। अब यहाँ पे देखिए 4.5 लीटर की कैपेसिटी दी है, ट्राईप्लाई स्टील एटीन बाई एट की स्टील भी दी हुई है, और साथ ही साथ सारी चीज़ें कंपनी मेंशन कर देती है। और इसके साथ आपको मिलता है ये वारंटी कार्ड, और वारंटी कार्ड पाँच साल की वारंटी कंपनी आपको ये दे देती है। तो आपको करना क्या है, अगर आपको इडली मोमोज फरे Dhokla बनाना ही है तो क्यों ना इसमें अब बनाना शुरू किया जाए। और साथ ही साथ इसमें सिर्फ इडली Dhokla मोमोज फरे ही नहीं, इसमें आप रेगुलर बेसिस पे आलू की सब्जी और बहुत सारी चीज़ें आप बना सकते हैं। इवन राइस बनाने के लिए भी काफ़ी अच्छा है। इसका डायामीटर जो दिया हुआ है वो 28 सेंटीमीटर का है। तो यहाँ पे ये देखिए, ये दो अटैचमेंट इधर हो गए और ये दो अटैचमेंट इधर हो गए, और ये एक मल्टीपर्पज अटैचमेंट है। चलिए मैं इसके अंदर ही रख देता हूँ। और कैसी लगी ये Multi kadai ज़रूर बताइएगा। काफ़ी रिवॉल्यूशनरी प्रोडक्ट है और मुझे लगता है कि आगे अब कंपनियां इसको कॉपी करना शुरू कर देंगी, और जब तक वो कॉपी करती हैं तब तक हम खरीद लेते हैं, क्योंकि ये काफ़ी कम दाम में है। एक ट्राईप्लाई स्टील की कढ़ाई तीन हज़ार रुपये की आती है, उसी रेंज में ये कंप्लीट कढ़ाई आपको अटैचमेंट के साथ मिलती है, जो मुझे लगता है कि अच्छी चॉइस है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much, keep supporting us.